ये कह रहा है कि एक amount, the amount received at ten percent per annum compound interest after three years दिया हुआ है, तो आपको बताना है कि भैया इसका principal क्या होगा। अब देखो दस परसेंट का कभी भी अगर कंपाउंडिंग होता है, तीन साल की बात कर रहे हो ना, compound interest आपका तैंतीस दशमलव एक परसेंट होता है, दस परसेंट सक्सेसिवली तीन बार तैंतीस दशमलव एक परसेंट आएगा, निकाल के देख लो, ठीक है। अब आपको ये बताना है कि कोई वैल्यू जब तैंतीस दशमलव एक परसेंट से बढ़ा दी गई तो ये मिला, तो वैल्यू क्या है, मैं आपको समझाता हूँ, जरा ध्यान से देखना, ठीक है। कौन कौन सा आंसर नहीं हो सकते हैं, ये नहीं हो सकता है, क्यों भैया, एक लाख को आप जरा बढ़ाओ तैंतीस परसेंट से, एक लाख तैंतीस हज़ार मिलेगा, नहीं हो सकता है। नब्बे हज़ार को जरा ध्यान से देखना, नाइन्टी थाउजेंड को अगर आपने थर्टी परसेंट से बढ़ा दिया, ध्यान से देखना, नाइन्टी थाउजेंड को अगर आपने थर्टी परसेंट से बढ़ाया तो वो कितना हो गया, एक लाख सत्रह हज़ार। अब इसमें तीन परसेंट और जोड़ना है, तो तीन परसेंट अगर आप और जोड़ोगे तो आप कहोगे कि सत्ताईस सौ और जोड़ेगा, तो ये आंसर मुझे दिख रहा है कि जो उसके करीब पहुंच रहा है, लेकिन उसके बारे में मुझे बाकी रिजेक्ट भी करने पड़ेंगे। डायरेक्टली कर सकते हो भाई, अस्सी हज़ार देखना जरा ध्यान से, अस्सी हज़ार को जरा ध्यान से देखो, अस्सी को अगर तीस परसेंट से बढ़ाते हो तो चौबीस जोड़ेगा, एक सौ चार होगा, तीन परसेंट बढ़ा दोगे तो भी एक उन्नीस नहीं मिलने वाला, अस्सी नहीं हुआ तो पचहत्तर कहाँ से हो जाएगा, नब्बे हज़ार इसका सही उत्तर है। एग्जैक्ट कैलकुलेशन नहीं करनी होती, आप डिवाइड डिवीजन में इसमें बहुत टाइम खराब करोगे, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो डिवाइड करो ही मत, आप डायरेक्टली इसको देखो ना कि भाई thirty three point one percent अगर इंक्रीज हो गया कोई वैल्यू जो compound interest लगा के, तो ये वैल्यू इतनी हो गई, तो मैं चेक कर रहा हूँ ना कि किस वैल्यू में thirty three point one percent जोड़ के मुझे ये मिल जाएगा, मुझे आसानी से उत्तर मिल रहा है, मैं उसको डिवाइड करके अपना अननेसेसरी टाइम जो है बर्बाद क्यों करूँ, है ना। बेसिक अंडरस्टैंडिंग है, ऑप्शंस को इस्तेमाल करेंगे, आंसर तुरंत आ ही रहे हैं, तो हम क्यों टाइम बर्बाद करें, ठीक है।